So hello everyone, welcome back to my channel Achiever Education. आज हम लोग देखने वाले हैं कि class 10th English Bseb board यानी Bihar board के लिए most VVI objective questions part 2 लेकर आए हैं। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक देखें, तभी आपको पूर्ण रूप से समझ में आएगा। ऐसे आधा अधूरा देखने से आपको पूरा समझ में नहीं आएगा, ऐसे आपको 25 से 30% दोस्तों समझ में आएगा, ठीक है। तो आप वीडियो को 3 से 4 बार देखें तभी आपको 100% समझ में आएगा, ठीक है ना। तो इसका जो PDF लेना है तो आपको Google पर Search करना होगा Achiever Education. बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि भैया PDF कैसे ले, जो पढ़ाते हैं वो PDF कैसे ले। तो आप Google पर Search कीजिए ना Achiever Education. आपको क्या करना Search है, देखिए स्क्रीन पर आप देख ही रहे होंगे, आपको Search करना है Achiever Education. सिंपली आपको Achiever Education Search करना है, उसका वेबसाइट एक नंबर में आ जाएगा। वेबसाइट के बाद W W dot the Achiever Education dot com करके वेबसाइट है, वहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको Class-10th में जाना है। हम लोग अभी Class-10th का पढ़ रहे हैं तो Class-10th का जाना है आपको। Class-10th में जाने के बाद वहाँ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में जाना है। वहाँ आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेगा, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेगा, नोट मिलेगा, Model Paper मिलेगा, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में आपको फिर इंग्लिश में जाना है, ठीक है। इंग्लिश में जाने के बाद ये आपको पार्ट 1 हम लोग वीडियो बना चुके थे, ये पार्ट 2 का वीडियो है, पार्ट 2 पार्ट 3 वहाँ पर सब कुछ उपलब्ध है फ्री ऑफ कॉस्ट में। और इसका Achiever Education का ऐप भी है, तो आपको प्ले स्टोर पर Search करना होगा Achiever Education, वहाँ इसका ऐप भी मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं पार्ट 2 वीडियो इसका। तो पहला नंबर क्वेश्चन क्या लिखा गया है, Toni Morrison received the Nobel Prize in, कौन सा ईस्वी में टोनी मॉरिसन जो है प्राइज, नोबेल प्राइज जो है रिसीव्ड किए थे, ठीक है। तो आप पहले बना लीजिए, ठीक है, पहले आप इसको बना लीजिए, 10 क्वेश्चंस का ये सेट रहेगा। उसके बाद आप सी आंसर्स में क्लिक करने के बाद आप आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है ना। तो हम लोग ऐसे ही दिखा दे रहे हैं पहले क्वेश्चंस के तौर पर। ये पहला क्वेश्चंस हो गया। दूसरा क्वेश्चंस क्या बोलता है, दूसरा क्वेश्चंस देखिए क्या बोलता है, हम इसे अंडरलाइन कर देते हैं। दूसरा क्वेश्चंस क्या बोलता है, दूसरा क्वेश्चंस यही बोल रहा है, वंस अपॉन ए टाइम, एक समय की बात है, there was an old man, वहाँ एक बूढ़ी औरत रहती थी, ब्लाइंड थी, बुद्धिमान थी, लेकिन अंधी थी लेकिन बुद्धिमान थी, हैज बीन टेकन फ्रॉम, ठीक है, हैज बीन टेकन फ्रॉम, ये कहाँ से लिया गया है, चैप्टर से नाम है once upon a time, acceptance speech, ठीक है, a blind and wise woman या एन ओल्ड वोमेन, ठीक है। आपको ये पहले बनाना है, उसके बाद आप पहले बना लीजिए, उसके बाद इसका आंसर देखिएगा। तीसरा नंबर में क्वेश्चंस क्या है बच्चों, Who has written the unity of Indian culture, इसके जो है लेखक कौन है, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है, वो आप क्लिक करके आप आंसर देखिए और पहले आप बना लीजिए, उसके बाद आप देखिए। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, According to the writer of the unity of Indian culture, the were regarded as the earliest invaders of the land, Aryans, Sikhs, Greeks, British, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चंस। तो आप लोग टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, ठीक है, टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, वहां आपको हर एक प्रकार का परीक्षा से जानकारी, अपडेट्स जानकारी, ठीक है, most VVI questions, objective questions, subjective questions, PDF, website link, app link, quiz, questions answer, हर एक प्रकार के अपडेट्स मिलते रहेंगे दोस्तों, ठीक है ना। तो आप लोग टेलीग्राम का इसका लिंक भी दिया गया है टेलीग्राम पर, नहीं तो आपको टेलीग्राम पर आप वेबसाइट डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन, वहां आपको सर्च करना होगा टेली टेलीग्राम में जाने के बाद Achiever Education, ठीक है ना, Achiever Education आप सर्च कीजिए, वहाँ इसका टेलीग्राम आ जाएगा। तो उसके बाद आप वहाँ से ज्वाइन हो जाइए, हर एक प्रकार का जानकारी वहाँ मिलता रहेगा। और ये जो वीडियो है, ये वीडियो पूरे अंग्रेजी किताब class-10th panorama जो किला के किताब है, पेनोरमा बुक class-10th का, इंग्लिश का हर एक चैप्टर से VVI questions का सेट तैयार किया गया था, ठीक है दोस्तों। पार्ट वन हो चुका था और इस वीडियो में हम लोग पार्ट टू देख रहे हैं और जल्द ही आपको पार्ट थ्री, पार्ट फोर ऐसे ढेर सारा क्वेश्चंस आपको करवाया जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। पांचवा नंबर क्वेश्चंस क्या है, देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया, the story written by Leo Tolstoy, the story है, यह लेखक कि कौन सा लिखे हैं, ये कौन लिखे हैं, little girls and little boys, या little girls wiser than man, या little girls clever than man, या little girls smarter than man, ठीक है। तो आप लोग पहले बना लीजिए, ठीक है, उसके बाद सी आंसर्स में हम लोग क्लिक करेंगे तो इसका सबका आंसर भी उपलब्ध हो जाएगा। और भी आपको केमिस्ट्री पढ़ना है, ठीक है, साइंस पढ़ना है, class-10th के स्टूडेंट हो तो साइंस पढ़ना है और हिंदी पढ़ना है, एसएसटी पढ़ना है, संस्कृत पढ़ना है, तो प्लेलिस्ट भी बना गया है और भी प्लेलिस्ट, ठीक है। और वेबसाइट पर भी आप पढ़ सकते हैं, वहाँ पर subjective type, objective type question सब कुछ उपलब्ध है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। Bihar board के लिए चैनल है, बहुत अच्छा चैनल, बेस्ट चैनल है दोस्तों, ठीक है। सतवां नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है बच्चों, देखिए, गॉड मेड द कंट्री, क्या लिखा गया है, God made the country has been composed by, इसके लेखक कौन है, विलियम वर्ड्सवर्थ है, या विलियम शेक्सपियर है, या विलियम कॉपर है, या विलियम ब्लैंक है, कौन है इसके लेखक, God made the country composed by. आठवां नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है, objective type questions, According to the poem God made the country man made, क्या बनाता है? विलेजेज होगा इसमें, ठीक है, टाउन्स है, रोड्स है, वाल्स है। तो आप ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बहुत सारा, ढेर सारा मोस्ट VVI Objective Questions है जो अगले साल 2022 बोर्ड एग्जाम्स में ये सब क्वेश्चंस पूछा जाएगा और ये पिछले 10-15 वर्षों में ये सब क्वेश्चंस पूछा भी जाता है, ठीक है दोस्तों, पूछा भी गया है। और इससे 2 से 3 नंबर का ये जो सेकंड ये पार्ट है, इससे 2-3 नंबर का क्वेश्चंस पूछा ही जाएगा। 10 क्वेश्चंस हम लोग करा देंगे, 10 सेट, तो 100 क्वेश्चंस हो जाएगा आपको लिटरेचर में। उसके बाद हम लोग ये लिटरेचर हो जाने के बाद हम लोग ग्रामर पोर्शंस में जाएंगे, यानी आपको 400 प्लस नंबर लाना है बोर्ड एग्जाम्स में अगले साल 2022 class-10th में मिनिमम 400 नंबर, ठीक है, हाईएस्ट आप जितना ला सकते हैं, उससे कम लाना नहीं है। 50 नंबर आपको तो ऐसा ही मिल जाता है ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो 250 नंबर तो आपको ऐसे मिल जाएगा ऑब्जेक्टिव में, ठीक है। ऑब्जेक्टिव आपको सब सही बनाना है, ऑल एकदम ऑल करेक्ट, ठीक है ना दोस्तों। नौवां नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है देखिए, poem written in 14 lines is called an ode, an elegy, a sonnet, एक लर्जिकी। क्या होगा आपको, आपको पहले बनाना है, उसके बाद हम लोग बताएंगे। दसवां नंबर क्वेश्चंस क्या है देखिए, दसवां number questions according to the poem क्या लिखा गया है, according to the poet of Ode on Solitude a happy man is satisfied with. कैसे हैप्पी मैन संतुष्ट होगा, इस जो पोएट बोल रहे हैं ऑड ऑन सॉलिट्यूड, ये पोएट्री है, ठीक है, कविता है, इसके जो लेखक है, ए हैप्पी मैन संतुष्ट कैसा हो सकता है, एक सुखी आदमी। तो ऑप्शन में है a few acres of inherited land, more acres of inherited land, a few crores of inherited money, a lot inherited property, ठीक है। तो मोस्ट VVI क्वेश्चन देखिए, उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे सी आंसर्स में, तो सबका आंसर देखिए उपलब्ध हो जाएगा। Toni Morrison received the Nobel Prize in 1992, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन का वंस अपॉन ए टाइम इसके लेखक है। The unity of Indian culture इसके लेखक है लियो टॉल्स्टॉय, ठीक है। आर्यंस, ठीक है। The story Leo Tolstoy story के little girls wiser than man, Leo Tolstoy story क्या कहता है, टू गर्ल्स के बारे में है, ठीक है। God made the country William Cowper इसके लेखक है, ये कंपोज्ड किए हैं। According to the poem God made the country man made villagers, ठीक है, बोले थे ना विलेजर्स गांव वहां बसते हैं। Poem written the in 14 lines क्या कहलाता है, एन इलेगी कहलाता है। According to the poem poet Ode of Solitude a happy man satisfied with a few acres inherited lands, बहुत कम जमीन ए फ्यू एकर्स में वो संतुष्ट रहता है, ठीक है, विलेजेस का आदमी। तो आज के लिए इतना ही। तो कैसे लगा ये वीडियो वो आप बताइए कमेंट सेक्शन में। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में। आप ज़रूर PDF ले लीजिए ताकि आप अच्छे से पढ़ सके।
400 प्लस आप लोग मिनिमम कम से नंबर ला सके। चार से पाँच बार आप पढ़िए, एक बार पढ़ने से नहीं होगा। PDF लेके आपसे चार पाँच छः बार आप पढ़िए, जब तक आपको याद कंठस्थ नहीं होता था बढ़िया ढंग से आप आराम से पढ़ते रहिए दोस्तों, ठीक है। तो देखिए इंग्लिश जो है चार से पाँच बार पढ़ने से ही आपको समझ में आएगा। थोड़ा इंग्लिश थोड़ा Bihar board के स्टूडेंट्स उतना कम पढ़ते हैं, मैथ पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो आपको इंग्लिश भी नंबर नहीं जुटेगा तो पर भी आपको ऐड करना है, अच्छा नंबर लाना है ताकि क्लास ट्वेल्थ इलेवेंथ में नंबर जुटेगा। अगले साल 2012 जो आप एग्जाम्स देंगे ट्वेल्थ में देंगे तो वहाँ नंबर जुटेगा सौ नंबर में। सौ नंबर्स में आपको 90 प्लस नंबर लाना है। हम लोग हम खुद 90 प्लस नंबर लाए हैं दोस्तों, 92 नंबर लाए हैं ये इंग्लिश में दोस्तों। तो आज के लिए इतना है, बहुत बहुत धन्यवाद।